मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का सादर प्रणाम करूंगी। वो मुझसे कुछ क्षण के लिए मुलाकात कर ले या मुझे अपने पास बुला ले या मेरे पास ही, मेरे घर पे ही आकर के अपना आशीर्वाद प्रदान करे। कार्रवाई से मैं संतुष्ट हूँ। कार्रवाई जो उचित ढंग से की जा रही है वो कार्रवाई शासन प्रशासन दोनों ही अच्छे ढंग से कर रहे हैं। आज शायद कोई और प्रशासन होता तो ये कार्रवाई भी नहीं करता और जो सदन में बैठे हुए हैं बाबा जी, वो आज जो उचित कार्रवाई करते हुए इन्होंने जो कार्रवाई किया, मैं उनका आभार व्यक्त करूंगी।
Atique Ahmed की पत्नी shaista parveen पर पुलिस का शिकंजा लगातार कसता जा रहा है। पहले पुलिस ने उनको माफिया करार दिया और अब उनकी हिस्ट्री शीट तैयार की जा रही है। इसी मुद्दे पर बातचीत के लिए हमारे साथ मौजूद हैं Umesh Pal की पत्नी Jaya Pal जी। अ, मैम, अब shaista parveen की हिस्ट्री शीट तैयार की जा रही है, आपकी नज़रों में ये कितना सही और कितना जरूरी कदम था?
पहले तो मैं आप लोगों का धन्यवाद करती हूँ जो आप आज मेरे साथ खड़े हुए हैं और जो मेरी बातें हैं आज सारे समाज में बातें फैल रही हैं इस चीज़ की। मैं, अ, मैं Jaya Pal, आपने जो क्वेश्चन पूछा उसका मैं आंसर देती हूँ कि shaista parveen एक ऐसी औरत है कि जो Atique Ahmed कारावास में रह करके जो कुछ काम करता था उसका पूरा बागडोर जो है shaista parveen संभालती थी, जिससे वो जो है अपना सारा कार्य जो है, जैसे पैसा की लेनदारी हो गई है, किसी को देना हो गया, गन व, व, बंदूक का इस्तेमाल करवाना या फिर गुर्गे इस्तेमाल करना, किस तरह से कैसे मोटिवेट करना, किसको कैसे करना है, वो सारी चीज़ें वो shaista parveen को पूरी तरह से आती है, जो कि आदमी जेल में है। साधारण औरतें ये सब नहीं करती है, वो घर तक ही सीमित रहती है, अपने बच्चों को देखती है, ना ही शिक्षा देती बच्चों को कि आप इस तरह की कार्रवाई कोई करो जो shaista parveen कर रही है। आज ये एक औरत ऐसी है कि इन्होंने जो कार्रवाई करने के बाद आज अगर वो सही होती तो प्रशासन के सामने वो अपने आप को सरेंडर करती, अपने आदमी के मरने के बाद वहां पहुंचती, अपने बेटे के मरने के बाद पहुंचती। लेकिन ये ऐसी हैं कि इन्हें जो है सरकार भी जो है मैंने जो साबित कर दिया कि गुरु मैंने आ, माफिया टाइप का सम, मैंने साबित कर दिया कि इन्हें माफिया, ये वाकई में माफिया टाइप की हैं ही।
मतलब आपके कहने के मुताबिक अगर shaista parveen वाकई इतनी पाक साफ रहती तो वो कानून का सामना करती, सरेंडर करती और कानून को फेस करती, लेकिन वो अभी भी तीन महीने का लगभग वक्त हो चुका है, अभी भी पुलिस की नज़रों से दूर भाग रही हैं, पुलिस की आंखों में धूल झोंक रही हैं।
हाँ, ये काम जो कर रही हैं कि उन्होंने छुप करके सारी चीजें कर, यानी आज भी कहीं ना कहीं वो अपने आप को बुलंद महसूस करा रही होंगी कि जो Atique Ahmed छोड़ के साम्राज्य गए हैं वो अपना साम्राज्य फिर से स्थापित कर सकती है, तो ये काम वो पूरी तरह से कर रही हैं।
आपको लगता है कि एक तरीके से जो Atique Ahmed की खात्मा कहा जा रहा था कि खात्मा हो गया, अब उसका गिरोह एक तरीके से बर्बाद हो चुका, लेकिन जिस तरीके से shaista parveen लगातार बाहर है, वो अपने गिरोह को फिर से एक बार संगठित कर रही है और उसके ऊपर ये कार्रवाई जरूरी है।
देखिए, मैं समाज में जो आज हिंदू जात है या मुस्लिम जात है, ये सारे लोग जो है Atique Ahmed से जो उनसे जुड़े हुए हैं वही उनका साथ दे रहे हैं कि Atique Ahmed के साथ बुरा हुआ है। और जो कुछ मोहम्मडन है और या कुछ हिंदू हैं वो जो ये समझ रहे हैं कि Umesh Pal के साथ कितना गलत हुआ है और उसके जो Atique Ahmed के भय था वो खत्म हुआ है किसी न किसी प्रकार से। लेकिन shaista parveen इस तरह का जो अपना यानी संचालन कर रही हैं, साम्राज्य फैला रही हैं गुर्गों का, कि कहीं ना कहीं से हम लोग को भी इस चीज़ का आतंक है कि कहीं ना कहीं वो इस तरह से काम कर सकती हैं, फिर दोबारा वो अपना भ्रष्टाचार फैला सकती हैं, तो शासन उन पे कड़ी कार्रवाई करके उनको उचित दंड दे।
लेकिन जिस तरीके से शासन का शिकंजा कसता जा रहा है, लेकिन कुछ राजनीतिक पार्टियाँ हैं उनको ये सही नहीं लग रहा है। अखिलेश यादव ने कहा कि जो माफिया शब्द अतीक shaista parveen को बताया जा रहा है वो गलत है।
नहीं, गलत होता तो ये आज आ, आम औरत होती तो वो सीधा आज अपने आदमी के मरने के बाद जाती, अपने बेटे के मरने के बाद जाती, अपने आप को सरेंडर करती, वो साबित करती कि हाँ मैं जो है यानी मैं इस तरह की नहीं हूँ, मैं आ, क्या मैं आम आदमी की तरह हूँ, इस तरह नहीं हूँ। लेकिन वो वाकई में जो उनके साथ शब्द सरकार ने यूज करा है या प्रशासन ने यूज किया है कि माफिया, तो वाकई में वो माफिया टाइप की है।
एक माफिया की तरह वो लगातार माफिया टाइप में है। अभी तक की जो एक तरीके से पूछताछ जो लगातार की जा रही है, चाहे सौलत हनीफ हो, वो ये बता रहे हैं कि shaista parveen बाकायदे इस पूरे गिरोह की जो बागडोर थी उसने संभाल रखी थी। जो पैसे थे व्यापारियों से, चाहे बिल्डर्स थे, वो सारी रकम shaista parveen खुद वसूली करवाती थी।
देखिए, अभी आपने बीच में आपके ही द्वारा हमें माध्यमों से पता चला कि ये इस बीच में इन्होंने पैसे किसी से लिए थे। तो ये सोचिए कि ये जब रह करके बाहर रह करके ये अभी भी यानी सरकार के और या पुलिस प्रशासन से छुप करके आज भी वो अपने लोगों से पैसे वसूली कर रही हैं। और ये है कि आज भी प्रशासन उनको पकड़ नहीं पा रहा, लेकिन इनको अगर पकड़े तो इनको छोड़ा भी ना जाए और उचित दंड दे करके इनका जो इनके साथ भी वही तरह व्यवहार करे जिस तरह से Atique Ahmed के साथ किया गया।
लेकिन हम देख रहे हैं कि जो अभी तक तो तीन बेटे ही नाम उनका सामने आ रहा था, लेकिन जो चौथा बेटा है जो नाबालिग है, वो भी इस रैकेट में शामिल था, वो भी इस पूरे खेल में शामिल था।
कहावत है कि सांप का बच्चा सपोला भी डसता है, तो आज न कल वो भी अपने बाप के ही पावदानों पर चलेगा।
तो उसका साम्राज्य पूरी तरह से नेस्त नाबूद हो, इसलिए उचित कार्रवाई करते हुए मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से निवेदन करूंगी कि इन सब के जो ऐसे लोग हैं उनका भ्रष्टाचार खत्म करवाएं किसी प्रकार से, क्योंकि आपके राज्य में आपके समाज यानी समाज सुरक्षित रह सकता है उस बीच में।
कभी आपकी योगी आदित्यनाथ जी से मुलाकात हो पाई या आपकी ख्वाहिश है, आप चाहती हैं कि उनसे मिलें और अपनी बातें रखें?
जी बिल्कुल, मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का सादर प्रणाम करूंगी। वो मुझसे कुछ क्षण के लिए मुलाकात कर ले या मुझे अपने पास बुला ले या मेरे पास ही, मेरे घर पे ही आकर के अपना आशीर्वाद प्रदान करे कि मुझे भी कुछ अपने शब्दों को कहना है। और मैं चाहती हूँ कि आपका जो जो उत्तरदायित्व है वो अच्छी तरह से समाज समझ सकेगा कि आप जो है किस तरह के हैं। और मैं आपसे बस एक
अभी तक की कार्रवाई से आप संतुष्ट हैं, क्या चाहती हैं सरकार से, आप क्या चाहती हैं?
कार्रवाई से मैं संतुष्ट हूँ। कार्रवाई जो उचित ढंग से की जा रही है वो कार्रवाई शासन प्रशासन दोनों ही अच्छे ढंग से कर रहे हैं और जो माफिया हैं वो भी पकड़े ही जाएंगे, आज नहीं तो कल जरूर पकड़े जाएंगे। लेकिन मैं एक बार माननीय मुख्यमंत्री जी से मुलाकात करना।
आभार जताना चाहती हैं क्योंकि जिस तरीके से अभी तक कार्रवाई की गई है पिछले तीन महीनों के दौरान, चाहे असद का इनकाउंटर हो, गुलाम का इनकाउंटर हो या फिर जो अन्य गुर्गे थे उनके ऊपर जो शिकंजा लगातार कसता जा रहा है, आपको लगता है कि वो सही दिशा में सही कदम बढ़ाया जा रहा है सरकार की?
जी बिल्कुल, आज शायद कोई और प्रशासन होता तो ये कार्रवाई भी नहीं करता और जो सदन में बैठे हुए हैं बाबा जी वो आज जो उचित कार्रवाई करते हुए इन्होंने जो कार्रवाई किया, मैं उनका आभार व्यक्त करूंगी कि उन्होंने मेरे, मैं शायद आज अकेले होती तो प्रशासन भी मेरा साथ ना देता और यानी अलग सत्ता होती तो आज मेरा कोई प्रशासन मैंने सहारा भी नहीं देता और मुझे कोई जो है मुझे न्याय भी नहीं मिल पाता मुझे शायद।
लगता है आप मतलब अब महफूज मान रहे हैं जिस तरीके से योगी जी ने अपनी कार्रवाई की है, और क्या ये जो कार्रवाई हुई है दूसरे माफियाओं के लिए एक मिसाल होगी क्या?
बिल्कुल बिल्कुल, जो आप कह रहे हैं ये ज़रूर हो रही है, क्योंकि समाज में लोग भी ये कह रहे हैं कि हाँ ये ऐसे जो साम्राज्य में बैठे हुए हैं वो उचित कार्रवाई करते हुए सारे लोगों को यानी संतुष्ट कर रहे हैं उस तरह से।